हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों फिलहाल इंडियन टेलीविजन के सबसे मोस्ट पॉपुलर सीरियल में से एक यानी कि इमली सीरियल, ये फिलहाल लोगों की जबान पर कुछ इस तरह चढ़ा है कि लोगों को इंतजार रहता है हर बार इमली सीरियल का कि इसमें कौन सा बड़ा ट्विस्ट आएगा, क्योंकि यहाँ पर इमली सीरियल की एक यूनिक बात ऐसी है कि एक ही सीजन के अंदर इसकी कहानी एक बार नहीं बल्कि कई बार चेंज हो चुकी है। जहां पर स्टार कास्ट में बड़े-बड़े चेंजेस हमें नजर आए, यहां पर स्टोरी कुछ इस तरीके से पलट जाती है, कहानी की पूरी तरीके से एकदम नए ट्रैक पर चले जाती है और ऐसा सीरियल में एक बार नहीं बल्कि लगातार आज तक होता ही आया है। लेकिन दोस्तों इन सब चीज़ों के बीच में जो सुंबुल तौकीर खान है, उनकी जो फैन फॉलोइंग है वो नेक्स्ट लेवल पर पहुंच चुकी है और इतनी कम उम्र में उन्हें सीरियल में लीड एक्ट्रेस का रोल मिलना और वो भी इतना दमदार रोल मिलना लोगों को काफ़ी पसंद आया और लोग उनके बहुत बड़े फैन फिलहाल बन चुके हैं। लेकिन कहीं ना कहीं पर सभी फैंस जो है बहुत उदास भी है इस चीज़ को लेकर कि कहानी में इमली को कभी भी खुशियां नहीं मिल पाई है, क्योंकि जब भी उसके पास खुशियां आती है तो उसका अतीत का साया उसके सामने आकर खड़ा हो जाता है और उसकी ज़िंदगी बर्बाद होने की कगार पर आ जाती है। और फाइनली दोस्तों फिलहाल के एपिसोड में इमली सीरियल में लीप कंफर्म हो चुका है यहाँ पर और सीरियल के अंदर लीप आपको देखने को मिल रहा है। अब ऐसे में दोस्तों लीप के बाद जो है कहानी किस तरह की, की होगी और आखिरकार किस तरीके से आगे बढ़ने वाली है कहानी, ये सवाल सभी लोगों के मन में चल रहा है, क्योंकि ऑफिशियल तौर पर लीप तो कंफर्म हो चुका है। अब दोस्तों यहां पर बताया जा रहा है कि इस लीप के बाद सबसे पहले तो स्टार कास्ट में बहुत बड़ा चेंज हमें देखने को मिलेगा एंड सबसे बड़ा शॉकिंग ट्विस्ट जो आपको देखने को मिल सकता है, और मैं ये कहूं कि ये टीआरपी को पूरी तरीके से तोड़ने वाला हो सकता है ये ट्विस्ट, तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों जहां पर इमली सीरियल तो सीरियल की रीढ़ की हड्डी है, लेकिन आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार जो है वो सीरियल की एक आत्मा की तरह फिलहाल हमें नजर आया है, क्योंकि यहां पर हर कहीं इमली मुसीबत में फंसी है, सिर्फ एक ही नाम लोगों की जबान पर होता है कि आर्यन अभी बाकी है, और जब तक आर्यन सिंह राठौड़ कहानी में है इमली को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। लेकिन दोस्तों बताया जा रहा है कि इस लीप के बाद आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार जो है वो पूरी तरीके से हमें गायब होते हुए नजर आ सकता है। अब दोस्तों इसके कई सारे रीजन सामने आ रहे हैं एंड सबसे बड़ा शॉकिंग रीजन और सबसे ज्यादा खुशी की बात यह है आर्यन सिंह राठौड़ यानी कि फहमान खान के फैन के लिए यह है कि अब वो इमली सीरियल के से भी बड़े एक हम प्लेटफॉर्म कहें या फिर एक रियलिटी शो कहें तो उसमें हमें आर्यन सिंह राठौड़ यानी कि हमारे फहमान खान जो है वो नजर आ सकते हैं। अब दोस्तों इस इमली सीरियल की बात करें तो आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार कुछ ऐसा है कि I think Fahmaan Khan को इससे अच्छा रोल आगे मिले या फिर नहीं मिले, क्योंकि फिलहाल हम देखें दोस्तों आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार तो फहमान खान को इस किरदार ने ही सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी दिलाई है और ये उनकी लाइफ का अब तक का सबसे बड़ा रोल भी रहा है। लेकिन दोस्तों इसके बाद भी अगर आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार सीरियल से खत्म होता है तो डेफिनेटली बात है कि फहमान खान ने कुछ सोच समझकर ये फैसला लिया होगा। हालांकि दोस्तों ये चीज़ भी इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया पर एक्टर और एक्ट्रेसेस की पोस्ट से साफ नजर आ रहा है कि वो ऑलरेडी शूटिंग को खत्म कर चुके हैं और इसी के साथ ही तुरंत जो हाल ही में अनाउंसमेंट हुई है वो सबसे बड़ा शॉकिंग पॉइंट बन जाता है यहाँ पर आकर। जी हाँ दोस्तों, मैंने रियलिटी शो की बात करी तो लगभग आप सभी लोग समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, मैं किसी और रियलिटी शो की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सबसे मोस्ट पॉपुलर इंडियन टेलीविजन के रियलिटी शो की बात कर रहा हूं जिसका नाम है बिग बॉस। जी हाँ दोस्तों, बताया जा रहा है कि फहमान खान जल्द ही हमें बिग बॉस के सिक्सटीन्थ सीजन में जो है, यानी कि इस सीजन में जिसका प्रोमो हाल ही में रिलीज किया गया था, उसमें हमें एज ए कंटेस्टेंट नजर आ सकते हैं। एंड दोस्तों वाकई में बहुत खुशी की बात है फहमान खान के फैंस के लिए, लेकिन जो फहमान खान को आर्यन सिंह राठौड़ के तौर पर प्यार करते हैं उनके लिए काफी डिसअपॉइंटिंग भी है, क्योंकि आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार इमली सीरियल से टोटली अलविदा हमें कह देगा। लेकिन वहीं पर आपको हर वीकेंड पर हर रोज रात को नौ दस बजे की टाइमिंग पर जो है बिग बॉस में एंटरटेन आपको आर्यन सिंह राठौड़ यानी कि फहमान खान कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर कि कितना सच है इस बात में कि आर्यन सिंह राठौड़ यानी कि फहमान खान उसमें हमें नजर आ रहे हैं। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि फिलहाल इंडियन टेलीविजन की टॉप टीआरपी लिस्ट में जो है इमली सीरियल का नाम शामिल है और ये इमली सीरियल के फिलहाल लीड एक्टर के तौर पर हमें आर्यन सिंह राठौड़ यानी कि फहमान खान नजर आ रहे हैं। तो डेफिनेटली बात है दोस्तों कि अगर वो बिग बॉस से भी जुड़ते हैं तो बिग बॉस के मेकर्स को भी काफी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर होने वाला है, क्योंकि आर्यन सिंह राठौड़ के किरदार से फहमान खान ऑलरेडी इतने फेमस हो चुके हैं कि बिग बॉस में वो जाते हैं तो टीआरपी के कई पॉइंट वो उसमें ऐड कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों उनकी एंट्री के बारे में ज़्यादा सवाल अगर खड़े होते हैं तो ये सही बात नहीं होगी, क्योंकि आर्यन सिंह राठौड़ यानी कि फहमान खान का उस सीरियल रियलिटी शो में जाना बहुत ही लाजमी सा नजर आता है, क्योंकि हमने कई बार देखा है कि बिग बॉस जैसे शो से जो है काफ़ी बड़ा बूम जो है वो एक्टर्स को मिल जाता है, कई बॉलीवुड मूवीज एल्बम सॉन्ग उन्हें मिल जाते हैं और इसी कारण लोग बिग बॉस में जाना चाहते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों इमली सीरियल के बारे में कि आखिरकार इस लीप के बाद इमली सीरियल में हमें क्या चेंज देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि इमली सीरियल अब तक इतने बड़े टर्न और ट्विस्ट ले सकता है, इतने बड़े टर्न और ट्विस्ट ऑलरेडी ले चुका है कि यहाँ पर अब लीप के बाद जो है लोगों को कुछ भी नयापन नहीं लग रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अब तक इस सीरियल में जो है कई बड़ी चेंजेस हमें देखने को मिले हैं। पहले कश्मीर महाजनी हमें नजर आ रहे थे आदित्य कुमार त्रिपाठी के रोल में, और उसके बाद दूसरे तेजस्वी हमें नजर आए थे इसके अंदर, और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार आ जाता है और जो आदित्य की फैमिली थी वो पूरी तरीके से गायब हो जाती है। और उसी के बाद ही आदित्य की फैमिली में से जो है इमली और उसकी माँ जो है वो फिर से हमें कहानी में रिटर्न करके करते हुए नजर आती है और पूरे तरीके से कहानी यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो जाती है इमली सीरियल की। और आगे भी देखा जाए तो दोस्तों सीरियल एकदम नए पॉइंट से यहाँ पर शुरू हो रहा है और यहाँ पर बताया जा रहा है कि दोस्तों सीरियल में बड़े बड़े चेंजेस हमें देखने को मिल सकते हैं एंड एकदम नए सिरे से फिर से कहानी शुरू होते हुए नजर आ रही है। तो ऐसे में दोस्तों ये कहें कि इमली सीरियल को अब काफ़ी ज़्यादा मशक्कत करनी पड़ेगी इस फिर से इस प्लॉट को रेडी करने के लिए, फिर से इस ट्रैक को तैयार करने के लिए, तो ये गलत नहीं होगा। और इमली सीरियल के बारे में दोस्तों बताया जा रहा है कि इस बार अगर इमली सीरियल फिर से टीआरपी में अपना नाम बरकरार रख पाता है तो इसके चलने के चांसेस है, वरना इसका सूर्य अस्त जो है वो बहुत ही जल्द होने वाला है सीरियल का। दोस्तों फिलहाल आपको क्या लगता है, आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि अकेली इमली ही काफ़ी है इमली सीरियल को संभालने के लिए, या फिर आर्यन सिंह राठौड़ का किरदार आप मिस करने वाले हैं, या फिर किसी नए आर्यन सिंह राठौड़ या फिर आदित्य कुमार त्रिपाठी का आप इंतजार इमली के लिए कर रहे हैं सीरियल के अंदर। कमेंट सेक्शन आपका है, बताइएगा जरूर। एंड हाँ, ये भी बताइए कि बिग बॉस 16 में आर्यन सिंह राठौड़ फहमान खान को देखने के लिए कितना ज्यादा एक्साइटेड है। कमेंट सेक्शन आपका है, शेयर जरूर कीजिएगा। एंड कोई भी सवाल है तो डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।